तो हाल ही में आए मार्वल के कुछ न्यू लीक्स एंड कुछ अपडेट हैं। तो पहला अपडेट है हमारा Thor Love and Thunder से, जहां हमें विलकरी की न्यू पावर्स देखने को मिल सकती है, जो कि होगी मृत्यु आभास। यानी कि अगर किसी कैरेक्टर की मृत्यु होने वाली होगी, किसी की डेथ होने वाली होगी, तो हमारी विलकरी को पहले से ही आभास हो जाएगा। एंड इसके साथ हम थॉर की भी कुछ नई पावर्स देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट अपडेट है हमारे Doctor Strange 2 multiverse of madness से, जहां पर हम देख सकते हैं कि ये मूवी थोड़ी हॉरर होने वाली है। यानी कि हम सब जानते हैं इसे सैम रैमी डायरेक्ट कर रहे हैं, जो कि जाने जाते हैं अपने हॉरर स्किल्स के लिए, यानी कि हॉरर इफेक्ट्स के लिए। तो ये मूवी की स्टार्टिंग थोड़ी हॉरर होने वाली है एंड बीच बीच में हमें थोड़े हॉरर सीन्स भी देखने को मिल सकते हैं। एंड इसके साथ ये भी कंफर्म है कि इस मूवी में हमें टोबी मैगवायर का स्पाइडरमैन भी देखने को मिलेगा। एंड इसके साथ हम देख सकते हैं अलग अलग वेरिएंट के डॉक्टर स्ट्रेंज को। एंड ऐसी लीक्स भी है कि इस मूवी में वोंग की डेथ भी होने वाली है। अब इस लीक्स में कितनी सच्चाई वो तो आने वाला समय बताएगा। एंड नेक्स्ट अपडेट है हमारे स्पाइडरमैन नो वे होम से, जहां फिल्म के वीएफएक्स पर अभी भी थोड़ा काम चल रहा है। यानी कि फिल्म के वीएफएक्स को थोड़ा चेंज किया गया है क्योंकि ये मूवी अलग-अलग कंट्रीज़ में अभी जाकर रिलीज़ हो रही है। एंड अब आते हैं कि इस मूवी ने अब तक कितना वर्ल्ड वाइड कमाया है। तो गाइस इस मूवी ने अब तक वर्ल्ड वाइड दस हज़ार यानी ग्यारह हज़ार करोड़ से ज़्यादा की कमाई कर ली है। तो गाइस नेक्स्ट अपडेट है हमारे मून नाइट को लेकर। हम सब जानते हैं मून नाइट का ट्रेलर रिलीज़ हो चुका है एंड ट्रेलर काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आ रहा है। एंड अब आते हैं इसके टॉपिक्स पर, यानी कि इस मूवी में विलन कौन होने वाला है। तो गाइस ऐसी लीक्स है कि इस मूवी में हमारे ईथन हॉक्स होने वाले हैं, जो कि प्ले कर सकते हैं ड्रैकुला। एंड इसके साथ सन किंग भी हमें देखने को मिल सकता है। एंड अब इस लीक्स में कितनी सच्चाई है वो तो मून नाइट देखने के बाद ही पता चलेगा। तो गाइस नेक्स्ट अपडेट है हमारे वकांडा फॉरएवर को लेकर, यानी कि Black Panther 2 Wakanda forever को लेकर। हम सब जानते हैं कि फिल्म में जो जूरी थी उन्हें कोविड की वजह से थोड़ा लीव लेना पड़ा था फिल्म की शूटिंग से, लेकिन अब वो वापस आ चुकी हैं एंड फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है। एंड ऐसी लीक्स भी है कि फिल्म में हमें Doctor Doom का कैमियो देखने को मिल सकता है, या फिर हमें पोस्ट क्रेडिट सीन में Doctor Doom देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस अब इस लीक्स में कितनी सच्चाई है वो तो आने वाला समय ही बताएगा।